Hello dear friends, students and viewers, एक बार आप सब लोगों का स्वागत है हमारी इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है ETeacher. डियर स्टूडेंट, आज आपके लिए एक शॉर्ट अपडेट लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं एक नोटिस आया है यहाँ पर जो 10 तारीख को अपडेट हुआ है अगस्त के, और ये नोटिस जो है ये अपडेट है रिगार्डिंग EVS के। तो Environmental Science या एनवायरमेंटल स्टडीज़ जो ये पेपर है ये फ़र्स्ट ईयर वालों को पढ़ाया जाता है, वो चाहे BA हो, B.Sc हो या B.Com हो। तो इस पेपर को as a ability enhancement compulsory course के तौर पर पढ़ाया जाता है, AECC भी बोलते हैं। यहाँ पर इसका कोर्स कोड है E N V S two A E double C zero two. तो कोड आपने याद रखना है क्योंकि आपने जब एग्ज़ाम भरते हैं, पेपर भरते हैं, तो वहाँ पर एक कोड की ज़रूरत होती है। तो डियर स्टूडेंट, अपडेट क्या है उसको हम आगे बता रहे हैं। आ, इस पेपर का जो सिलेबस है वो 4 यूनिट में डिवाइडेड है। तो आप लोगों के इसके अलावा भी मैं बता दूं कि Environmental Science में जो पेपर होता है वो 100 मार्क्स का होता है, एंड ईयर एग्ज़ाम या फाइनल पेपर। तो इंटरनल असेसमेंट इसमें नहीं होती है, बाकी पेपर्स में आपकी इंटरनल असेसमेंट भी होती है। तो ये 4 यूनिट का सिलेबस, इसके लिए मैंने एक, दो वीडियो ऑलरेडी बना के रखे हैं, अंग्रेजी मीडियम के लिए भी और हिंदी मीडियम के लिए। तो उन दोनों लेक्चर्स के लिंक मैंने इस पेपर के, इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको लास्ट में, जहाँ के वहाँ पे आपने उन लेक्चर्स को देखना है और अपने नोट्स साथ-साथ में बनाते जाना है ताकि आपको जो है लास्ट टाइम एग्ज़ाम के टाइम आपको कोई दिक्कत ना आए। तो अब बात करते हैं कि जो अपडेट है वो क्या है। तो चौथे यूनिट में कुछ नए टॉपिक्स ऐड किए हैं, ज़्यादा अपडेट कुछ भी नहीं है, पुराना सिलेबस ही है। सिर्फ ये जो मैं यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ, अ, कुछ टॉपिक्स वो इस चौथे यूनिट में ऐड किए हैं। अ, टाइटल दिया है dangers and 3 effects of drug consumption. तो पूरा इसका अगर सार बताता हूँ जो यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है, इसमें है कि जो ड्रग कंजप्शन आज के टाइम में हो रही है, जो लोग नशे कर रहे हैं, अ, उसका जो है यूथ के बीच में या किसी व्यक्ति के, अ, लाइफ में क्या इम्पैक्ट करेगा, उसके अलावा सोसाइटी में क्या इम्पैक्ट करेगा, उसकी फैमिली में क्या इम्पैक्ट करेगा, क्या-क्या रीजंस है जिनकी वजह से एक व्यक्ति जो है, एक इंडिविजुअल है या एक यूथ है, वो इन ड्रग्स की, अ, चपेट में आ सकता है और कैसे उसको इस ड्रग्स की चपेट से बाहर आना, ये पूरा, अ, जो सिलेबस इसी पर निर्भर है। तो पहले तो इसमें बताया कि इंट्रोडक्शन है, तो उसमें हम बताएंगे एडिक्शन क्या होता है, और उसके बाद जब एडिक्ट हो जाता है जो इंसान, अ, उसके बाद मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, जब ड्रग्स मतलब इफेक्ट करता है तो बॉडी पे के जो ऑर्गन्स है, जो पार्ट है, उन पे कैसे इम्पैक्ट करेगा। फिर उसके बाद यहाँ पर ये भी बताया गया कि types of drugs, types of drugs बहुत सारे होते हैं, जैसे सेडेटिव यहाँ पे लिखा है कि ट्रंकलाइजर्स है, अ, बहुत सारे स्टिमुलेटेंट हैं, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे, अ, ड्रग्स के फॉर्म्स हैं जो हम इसमें पढ़ेंगे।
और इसके अलावा जब ड्रग ड्रगिस्ट या कोई एडिक्शन किसी को हो जाती है, उसके हार्मफुल इफ़ेक्ट्स क्या हैं। और इसके अलावा जो महत्वपूर्ण रूप से यहाँ पे बताया गया है कि क्या कारण है, रीजंस क्या है कि कोई इंसान जो एडिक्शन या जिसको ड्रग एडिक्शन हो जाती है। तो बहुत सारे इसमें कारण है कि कई लोग क्यूरियसिटी के हिसाब से लेते हैं या ऐसे ही एक्सपेरिमेंट करने के लिए लेते हैं। कई बार आप, आपके दोस्तों के जो पीर प्रेशर होता है उसमें आप ले लेते हैं। कई बार बोलते हैं फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन, बहुत सारी चीज़ें, फैमिली हिस्ट्री, बहुत सारे कारण हैं। कोई बोलता है कभी किसी प्रकार की किसी बॉडी पेन से रिलीफ पाने के लिए, तो अलग पर अलग तरीके से इंसान जो है जो ड्रग्स बोल सकते हैं कि उनको लेता है स्टार्टिंग में एज एक्सपेरिमेंट के तौर पे, पर बाद में जब धीरे धीरे एक बार, दो बार या तीन बार लेता है तो वो एज ए एडिक्शन में फंस जाता है। तो ये सारी चीज़ हम इसमें पढ़ेंगे। इसके लिए मैं जल्द ही जो है लेक्चर तैयार करूँगा और आप वहाँ से उसको पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट इसमें दिया है कि थ्री इफ़ेक्ट्स, जो थ्री इफ़ेक्ट्स है कि ड्रग एडिक्शन के क्या क्या हो सकते हैं। तो ड्रग जो अब कोई भी एडिक्टेड हो जाता है तो उसको तीन प्रकार से इम्पैक्ट करता है। पहला तो हेल्थ ऑफ द विक्टिम, कहने का अर्थ है कि जिस जो नशे में फंस चुका है उसकी हेल्थ पे कैसे वो इम्पैक्ट करेगा। अब देखो, एक फैमिली में अगर कोई व्यक्ति जो है, कोई इंडिविजुअल है, अगर वो एडिक्टेड है या किसी नशे की चपेट में फंस चुका है तो उसकी हेल्थ पे इम्पैक्ट तो करेगा ही। अब आपकी फैमिली में अगर कोई व्यक्ति एडिक्टेड है, किसी कोई हेल्दी नहीं है, तो वो इम्पैक्ट उसके फैमिली के जितने भी मेंबर्स हैं उनको भी परेशान करेगा। तो इसी प्रकार से अगर फैमिली परेशान है तो फैमिली जो होती है वो सोसाइटी का पार्ट होती है। तो यहाँ पे बताया गया है कि अगर ड्रग का कोई ड्रग एडिक्शन में आ जाता है तो वो एक उस व्यक्ति की हेल्थ पे तो इम्पैक्ट करेगा ही, साथ में फैमिली और सोसाइटी पे भी करेगा। अब हम बात करेंगे रिहेबिलिटेशन। रिहेबिलिटेशन मतलब उसको कैसे सुधारना है या उसको नशे से कैसे छुड़ाना है। तो नशे से छुड़ाने के लिए अलग-अलग जो रोल प्ले कर सकते हैं सोसाइटी के अंदर। एक तो सबसे पहले यहाँ पे रोल ऑफ फैमिली, सबसे पहले शुरुआत जो होती है वो फैमिली से होती है, क्योंकि फैमिली में जो फैमिली होती है वो उस इंडिविजुअल के जो भी किसी नशे में ग्रस्त में आ जाता है उसके सबसे करीब होती है। फिर उसके बाद उसके फ्रेंड्स होते हैं जिनके साथ वो बातें शेयर करता है, जिनको बताता है कि मुझे क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है। और उसके बाद सोसाइटी आपकी, जिस समाज में आप रहते हैं वहाँ पर आपका गाँव हो सकता है, आपका टाउन हो सकता है, आपकी सिटी हो सकती है, इन सभी के बीच में रहते हैं। और वहाँ से भी आप बाहर, सोसाइटी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है किसी भी ड्रग को, किसी भी नशे को ख़त्म करने के लिए। उदाहरण के रूप में जैसे आपने बहुत सारे पंचायत में देखा होगा कि जो वुमेंस होती है, गाँव की महिलाओं ने किसी भी एरिया में अगर कोई ड्रग या किसी प्रकार का नशा जो बिक रहा होता है, जैसे कि शराब वगैरह बंद कर दी है कि वहाँ पे ना ही शराब बिकेगी और ना ही बनेगी। तो बहुत सारे ऐसे सोसाइटी में जो रोल प्ले आज किए हुए हैं, कई गाँव ने ऐसा रोल मॉडल बन चुके हैं जहाँ पे विभिन्न प्रकार के नशे जहाँ पर चलते थे उनको बंद कर दिया। इसके अलावा फैमिली को, फ्रेंड को और सोसाइटी को छोड़ने के बाद सरकार ने या कुछ एन जी ओज़ ने ऐसे रिहेबिलिटेशन सेंटर खोले हैं जहाँ पर वहाँ पे एक स्पेशलाइज्ड लोग होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं जो आपका इलाज करेंगे और इलाज करने के बाद जो ड्रग्स से, जो एडिक्शन से छुटकारा दिला सकते हैं। तो इस प्रकार से काफ़ी इंटरेस्टिंग और मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छी चीज़ जो है यहाँ पे EVS में ऐड की गई है, जो सभी स्टूडेंट को पढ़ाई जाएगी, खासकर जो फ़र्स्ट ईयर जो एंट्रेंट होते हैं उनके लिए। तो मैं काफ़ी क्यूरियस हूँ इसको पढ़ाने के लिए भी, और इसके लिए जल्द ही जो है लेक्चर जो मैं आपको बना के यूट्यूब पे डाल दूँगा। उसके लिए आपने मेरा यूट्यूब चैनल जो है ETeacher, उसको सब्सक्राइब करके रखना है और प्रेस भी करना बेल आइकन को, ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है उस वीडियो की मिलती रहे। तो मिलते हैं वीडियो में।